सब्सक्राइब का चेप्टर हमार पास चलिए फार्मकोलोजी में और यह उसी सिरीज का चौत्था लेक्चर है देट इस कॉल्ड एस एंटी एरिद्मिक ड्रॉग्स इसमें हमाँ बात करेंगे आज सबसे पहले अग्जेक्टिफ जो आपके पास है आपको पता चलेगा कि बेसीली इरिद्मिया क्या होता ऑर एंटी एरिद्मिक ड्रॉग्स क्या है और कुछ न्रिसिंग कनसेडरेशन्स starting with the arrhythmia जो आपके पास एक basic concept है that is heart rhythm का ठीक है अब heart rhythm अगर आपको पता हो कि क्या होता है जो आपके पास normally heart की contractions और relaxations हैं जिसको आप normal ECG में भी देखते हो कि इस तरह wave आती है P फिर इस तरह से Q, R, S और इस तरह T segment है या normal heart की ECG है P, Q, R, S और फिर इस तरह से T segment जो है जो normal heart की ECG होती है specific rhythm में heart contract और relax कर रहा होता है और इस तरह से जो आपके पास normal heart rate आता है तो एक minute के अंदर तकरीबन आप कह सकते हो कि heart 60 to 100 beating करता है इसको आप heart rate कहते हो अगर आपका heart rate 60 से लेके 100 तक है तो यह normal है अब abnormal क्या होगा that would be called arrhythmia normal is rhythm जो आपके वास normal rhythm है और abnormal है भी call it arrhythmia यानि absence of rhythm absence of rhythm दो तरह का हो सकता है या तो 60 से कम होगा या फिर 100 से ज्यादा होगा उस टाइफ्स की पर हम बात करते है बट वहाँ पर जाने से पहले आपको एक चीज़ जरूरी है समझना that is called as conduction system of the heart heart का conduction system देखा जाए ना तो आपके पास यह जो heart के cells होते है heart में दो तरह के cells है एक होते है sodium driven cells और एक होते है calcium driven cells ठीक है अब अगर आप देखें तो heart में एक जगा पे आपको एक स्पेसिफिक cells दिखाए रहते है जिसको हम कहते है sa node फिर आपके पास एक और से जिसको आप av node कहते हो फिर उससे इस तरह से bundle निकलती है called bundle of his और वो नीचे आकि वह आपस इस तरह उपर जा रही होती है we call them परकिंजी fibers खीक है तो इसका conduction system of the heart कहते हो ऐसे node से automatically waves generate होती है contraction की और इस तरह से atrium में फैल जाती है तो इस तरह से दोनों atria contract करते है फिर ये waves पहुंचती है av node की तरफ छोटा सा delay आता है यहां पे और av node से यह आती है ventricles में और इस तरह से फिर ventricles में contractions आती है तो क्योंके ये waves खुद बखुद generate होई है this phenomena is called automaticity ये heart की एक specific property है कि ये खुद से अपनी contractions generate करता है that's why we call it automaticity normally हमारे जिसम में अगर कोई muscle contract करता है that is because उसके पास जो है brain से neurons आती है और वो contraction ला रही है heart में ये property होती है कि आप उसको जिसम से काट के बाहर निकाल दो बाहर भी पढ़ा होगा ना तब भी वो contraction और relaxation करेगा that means कि brain का totally आप connection काट दो फिर भी उसमें contractions आ रही है तो ये जो property है heart की हम इसको automaticity कहते है कि वो automatically contract करता है अब आते है अरिद्मिया पर ये जो आपको table दिखाई दे रहा है blue color का इसमें आप देख सकते हो कि normal range क्या है normal range is from 60 to 100 ठीक है अगर 60 से heart rate कम है that would be called is bready arrhythmia ये जैसे bready cardia होता है heart rate कम हो जाता है इसको bready arrhythmia कहते हैं और अगर 100 से उपर जा रहा है it would be called tachy arrhythmia tachycardia जैसे होता है अब इसके levels है अगर आप 150 to 200 है थोड़ा कम tachy arrhythmia भी call it paroxysmal tachy arrhythmia 350 तक है it would be called atrial flutter और even 500 तक आ गया it would be called atrial fibrillations यानि बहुत severe condition है ये अब आते है arrhythmia का जो general concept हमने पढ़ा कि आटोमेटी सिटी स्टार्ट हुई थी sinus node से यह नहीं sa node sinoatrial node फिर atria में वो फैला उसके बाद वो पहुंचा av node तक और av node से फिर वो ventricles में जो आपके पास है impulses वो फैल गए if this is the heart और आपके पास यहां पे ऐसे node है यहां पे होते av node और फिर इस तरह से bundle branches आती है and then purkinji fibers इस तरह ventricles में तो ऐसे node से rhythm स्टार्ट हुआ atria में atria से आ गया av node में और av node से देन वो ventricles में गया now जो हमने बात की कि heart में जो है दो तरह के cells होते है एक वो cells है जो calcium driven है यानि जो calcium उनमें आएगी तो उनमें contraction आएगी और एक वो है जो sodium driven है जिनमें sodium के तरू जो gap junctions होते हैं और sodium के तरू जो है contractions आती है अब यहां पे ज़रूरी बात किया है जो calcium driven cells है न उनमें होती है automaticity जैसे आपने देखा sa node था av node था बंडल ब्रांचेज यह वाले परकिंजी फाइबर जो मैंने आपको conductive system दिखाया है this is calcium driven यहां पे calcium होती है calcium आती है और contractions लेके आती है बाकी जो muscle है cardiac muscle वो आपके पास sodium driven है उनमें खुद बखुद automaticity generate नहीं होती है तो हाट में दो तरह के cells हो गए MCQ के हवाले से यादर किये calcium driven are the automatic that's why we call it automaticity sodium driven are not automatic then we have the electrophysiology of cardiac tissue that means जो normal ECG है वो आपको समझ आनी चाहिए in order to understand arrhythmia and rhythms जो normal rhythms होते हैं एक diagram के दुरू अगर हम समझना चाहें कि यह जो cardiac contractions है इसमें क्या क्या involved है तो इस बेसिक आपके पास impulse generation कैसे होती है depolarization और repolarization क्या है इसको basically हमें समझना होता है myocardial जो action potential है action potential आप जानते हैं कि जब भी contraction आती है वो action potential के जरीए आती है और action potential automatic tissues जिनमें automaticity है as already called it calcium driven और non-automatic tissue that are the sodium channels so दोनो का माडियो action potential है different है arrhythmia की जहां तक बात है that is disturbances in the heart rate disturbance in the rhythm और we can say impulse generation जो आपके पास action potential generate होता है और conduction of electrical impulses जो impulse की conduction है जैसे sa node impulse conduction start होई av node तक गई तो यह जो fibers हैं इन में कहीं पर problem आ सकती है which would be cause जो के eridmia cause करेगा these disturbances they can cause cardiac function disturbance and it can be life threatening जैसे fibrillations are life threatening देखें fibrillation का नुकसान क्या है जब heart rate बढ़ता है ना तो heart इतनी तेजी से pump कर रहा है कि heart को time ही नहीं मिलता कि proper blood की filling हो तो heart rate ज्यादा होने का मतलब है कि cardiac output कम होता है और cardiac output के कम होने का मतलब कि आपकी tissue perfusion कम हो जाती है तो heart rate का ज्यादा होने का मतलब कि cardiac output भी कम हो रहा है Now anti-arrhythmic drugs क्या है वो compounds या वो drugs जो cardiac arrhythmia को prevent करें So now we have the understanding mechanism of arrhythmia जिसमें आपको पता चलता है कि arrhythmia अगर होता है तो वो कैसे generate करता है दो mechanism से यह दो वजुहात हो सकती है एरिद्मिया cause होने की पहली चीज इंपल्स जनरेशन यह जो आपके पास action potential generate हो है ला calcium driven cells में impulse generation में मसला है चाहे abnormal automaticity है यानि ऐसे node से जो impulse generate हो रही है वहाँ पर disturbance है या delayed after depolarization इसको कहते है DAD delayed after depolarization तो मैं आपको समझाता हूँ फिर के depolarization और repolarization क्या होती है दूसरा चीज हो सकता है impulse conduction के चले generate तो हो गई लेकिन फिर impulse ने ऐसे node से atria में जाना है फिर ventricles में जाना है त्रू एवी node तो यह जो impulse conduct हो रही है ना तो कहीं न कहीं आगे कोई obstruction हो सकती है जिसकी वजह से जो cardiac contractions है उनमें कोई abnormality आ सकती है तो मतलब दो बाते हो गई या impulse generate ठीक नहीं हो रही या impulse conduction ठीक नहीं हो रही दोनों वज़ुहात में से कोई भी हो सकती है जो eridmia cause करे जैसे एक example यहां पे है re-entry phenomenon दिखाई दे रहे कि वो u-turn जैसे ले लिया जाता है तो यहां conduction में मसला है तो यहां conduction में मसला होता है तो यह आपके पास eridmia cause कर सकता है यह आप diagram है समझने वाली कि अगर आप इस diagram को समझ गए तो यह पूरा chapter आपको समझ में आ गया देखें चार phases है cardiac जो आपके पास action potential है चार phases सबसे पहली phase होती है phase 0 phase 0 क्या होती है rapid depolarization और यहां पे sodium involved है sodium ions तो सबसे पहले तो आप note कर ले के sodium ions आ गए यहां पे so phase 0 में sodium ions है यानि cardiac cells के अंदर जब sodium जाती है तो action potential आता है ठीक है contractions आती है अब एक level तक sodium channels open है और sodium अंदर जा रही है ठीक है अब जब आपके पास sodium channel deactivate हो जाती है यानि sodium channel अगर खुलें एक time तक खुलें फिर बंद हो जाते है जब sodium channel बंद हुए यह आपके पास phase 1 है तो यह देखें आपके पास जो potential है वो decrease हो रहा है एक time तक decrease हुआ है लेकिन फिर वो play to phase में आगे में सीधा हो गया directly नीचे नहीं जा रहा सीधा हो गया है आपके पास last lecture आपने पढ़ा कहा कि sodium क्या करती है cell में sodium calcium के साथ फिर एक port बनाती है sodium बाहर तो calcium अंदर यानि कि जो cell के अंदर sodium गई है ना अब वो sodium calcium को cell के अंदर ले आएगा तो calcium की वजह से आ गया play to phase यह जो आपको सीधा phase दिखाई दे रहा है that is the play to phase because of the calcium और calcium कोन लेके आया जो sodium आई थी अब calcium के भी चैनल है जहर से बात है calcium भी सारा दिन तो नहीं खुला रहता वो उन्होंने भी बंद होना है तो calcium के चैनल जब inactivate हो जाएंगे उसके बाद फिर से potassium के चैनल जो पन होगे तो potassium outward flow होगा potential फिर से नीचे आएगा यह जो नीचे आना है we call it repolarization that is phase 3 तो दो बार repolarization हुई है एक उबर से जब बिलकुल repolarization हो रही थी लेकिन बीच में रुक गई we call it partial repolarization क्योंकि बीच में रुक गई थी play to phase आ गया था और अब phase 3 में वापस repolarization हो रही है और वो end तक जाएगी that is the third phase जहांपे repolarization हुई है so यहां पे heart बिलकुल relax हो जाता है phase 4 में ठीक है that is face maker potential है यहां पे heart जो रिलेक्स हो जाता है इसमें क्या होगा slow sodium inflow slowing of potassium outflow यहां पे इसको refractive period भी कहते हुए contraction के बाद जो relaxation आती है तो यहां पे आपके पास तीन बड़ी बड़ी बाते हुई है एक तो sodium है एक calcium है और एक potassium है ठीक है यह तीन बड़ी सी चीज़े होई है और जब आपके पास एक बार यह पूरा potential गया है ना तो एक बार heart में beating हुई है नहीं heart contraction relaxation अब जाहर सी बात है यह आपके पास normal rhythm है अगर कहीं पे arrhythmia हो रहा है तो इसी normal rhythm में कहीं abnormality है और rhythm चलता कैसे है sodium, calcium, potassium तो अगर आपने medicines use करनी है rhythm ठीक करने के लिए तो इसी sodium, calcium और potassium के साथ आपने जो है कुछ changes लानी होगी तो जो आपके पास drugs होगी ना anti-arrhythmic drugs वो इन ही channels की होगी सबसे पहले आपके पास क्या होगा सबसे पहले sodium आईए तो sodium channel blockers यह सबसे पहले drugs होंगी तो sodium channel को block करें उसके बाद heart rate है ना तो heart rate को control कौन करता है पिछले lectures देख लें, beta blockers है जैसे propranolol, etinolol, sautalol वो कौन सी drug से beta blockers है अच्छा next आपके पास calcium involved होई है तो जायसी बात है आप calcium channel blockers use कर सकते हो calcium channel blockers use कर लो arrhythmia के लिए, आपके पास potassium भी यूज़ होई है तो चौथा आप यूज़ कर लो potassium channel blockers तो इस तरह से चार drugs आपके पास चार classes आ जाती है sodium channel blockers, calcium channel blockers potassium channel blockers जाहर सी बात है rhythm में तीन चीज़ें involved होई थी उन्हीं तीनों को block कर दो तो these four are called anti-arrhythmic drugs sodium channel blockers, calcium channel blockers और potassium channel blockers और इनी की वज़े से heart rate चल रहा है so you can also use beta blockers तो इस slide को अच्छी तरह समझ ले सारे जो आपका chapter है इसी slide के उपर based है तो यहाँ पर उसी चीज़ को explain कर दिया का एक बार फिर से कि phase 0 में क्या हुआ है fast sodium channels are responsible for initial rapid depolarization यानि जो आपके पास initially action potential increase हुआ था that was depolarization किसकी वज़ा से? sodium फिर sodium channel होगे बंद जैसी बंद होए थोड़ा सा आपके पास potential decrease हुआ लेकिन sodium ने क्या किया? calcium endured ले तो आपके पास play to phase आया तो यह जो initial decrease हुआ था we called it partial repolarization फिर आपके पास play to phase आगया play to phase में involved हुआ calcium ठीक है? तो phase 0, phase 1 और calcium का phase 2 calcium ने भी जैसी बात है inactive होना है फिर आपके पास phase आपके पास आगया है जो आपके पास third phase है that was complete repolarization जो के potassium की वज़ा से है potassium outward flow हो रहा है and जब थर्ड फेस खत्म हुआ heart बिल्कुल relax हो गया we called that resting membrane potention तो एक बार फिर से देख लेए यही rhythm है न तो drugs भी use करनी होगी तो यही sodium को block कर दो या फिर calcium को block कर दो या potassium को block कर दो इन तीनों की वज़े से rhythm खराब होता है इनी तीनों को अपने block करना है अब कौन सी ड्रग को कभी use करना है यह ECG पर depend करता है कि जो cardiologist है वो किस तरह एक बंदे को diagnose करता है और वो बताते कि आया sodium की जो है problem आ रही है potassium का problem आ रही है या फिर calcium का problem है वो जो diagnosis है वहाँ पर clear हो जाता है now what is the goal of treatment so patients with arrhythmia is preferably to return to heart that is sinus rhythm यानि आपने arrhythmia को normal पे ले के आना है treatment options में मुक्तलिफ drugs है जैसे amiodrone, lidocaine, etinolol इसके इलावा जो आपके पास ablative है यानि malfunctioning tissue you have to correct the electrical rhythm अब यह देखे amiodrone है, lidocaine, etinolol है इस तरह तो बहुँ सारी drugs है तो हम इनको classify करना पड़ेगा classify कर लेंगे तो drugs के between आप differentiate कर पाएंगे तो यह काम किया Vaughan William ने Vaughan William ने इन चार classes को separate किया classify किया और बढ़ी असानी हो गई उसकी मज़े से कि class 1, class 2, class 3 और class 4 और इनकी तरतीब यही रखनी है क्योंकि Vaughan William की classification है तो तरतीब भी यही रहेगी class 1 में sodium है तो sodium channel blocker ही रहेंगे class 2 में beta blockers है तो beta blocker रखेंगे class 3 अगर calcium channel blocker है तो हमेशा class 3 calcium channel blockers ही रखेंगे और class 4 अगर potassium channel blockers है तो always would be potassium channel blockers आप खुद से यह classes अलग-अलग नहीं कर सकते इसे को ऐसे ही याद कर लें क्योंकि यह Vaughan William की classification है हमारी अपनी classification नहीं है और इसलिए important है कि MCQ में आपके पास drug की बज़ाए class भी बासकती है कि class 2 की कोई drug So you should be knowing कि class 2 में beta blocker रखती है So Vaughan William वही बात कर रहे हैं कि फिर उन्होंने drugs को classify कि according to the anti-arythmic potential तो depend करते है कि आपके पास movement of electrolytes Now what are electrolytes As I already said sodium electrolyte है Calcium electrolyte, potassium electrolyte है तो electrolytes की बिना पर भी classification है और साथ में अगर देखा जाए ना So according to their ability to block the movement of one or more of these ions तो यानि movement के level पे भी जो है classification है So Vaughan William की classification देख लें Class 1 is sodium channel blocker Class 2 is adrenergic blocker और यहां पर चोटी सी mistake है मैंने Class 3 को calcium channel blocker कहा लेकिन according to Vaughan William Class 3 is potassium channel blocker तो यहां पर मैं खुद गलती कर गया हूँ यह बात आप याद रखें Class 3 is potassium channel and Class 4 is calcium channel blocker तो इसको इसी तरह से याद रखें कुछ other drugs में आती है adenosine, digoxin और atropine और यह तीनो life-saving drugs है Dioxin last lecture था हमारे पास atropine और adenosine बहुत useful drug है और यह भी life-saving drug में आती है तो यहां तक आपके पास एक basic concept है कि arrhythmia क्या है और anti-arrhythmic drugs क्या है So what was arrhythmia के कई sodium, calcium, potassium में disturbance आ रही है which cause arrhythmia और anti-arrhythmic drugs क्या है ओनी sodium, potassium, calcium को control करना वो drugs anti-arrhythmic drugs है Starting with the sodium channel blockers So sodium channel blockers जो है sodium channel body में बहुत सारे होते है So sodium channel blocker भी 3 classes में divided है Class 1 है Class 1 A भी हो सकता है Class 1 B भी हो सकता है Class 1 C भी हो सकता है फर्क क्या होगा जो आपके पास class 1 drugs है Class 1 A drugs वो क्या करती है They block the fast sodium channels जो आपके पास phase 0 वाले थे Fast sodium channel को block कर देते उससे क्या होगा Action potential slow हो जाएगा Obviously जब वो जो हो रहा है तो उससे क्या होगा 1 A prolongs repolarization Prolong का मतलब duration ज्यादा लग रहा है पहले वो fast channel से कम duration था Heart rate ज्यादा थी Channel को अपने block कर दिया तो fast वाली कहानी खतम अब time ज्यादा लगेगा यानि के Prolong होगा Repolarization Prolonged हो जाएगी Duration of action potential would Increase यानि ज्यादा time लेगा Heart rate contract होने के लिए तो इस तरह से आप heart rate थोड़ा Normal पे लाते हो Drugs कोन सी है Quinidine Prokinamide Dizopiramide यह drugs है 1 A 1 B क्या करती है They shorten the Repolarization अब यह उल्टी बात कर रहा है 1 A Action potential को Increase कर वा रहा था 1 B यह भी sodium channel blockers है लेकिन इनका Site of action different है यह shorten करते है Repolarization को यानि के यह heart rate बढ़ा रहा रहे है आपके पास यह क्या करेंग इसे drugs है लिगनोकेन मेकजिलिटीन फैलिटाइन यह drugs क्या करती है यह duration को कम करती है यानि Repolarization would increase इसके इलाबा 1 C क्या करती है They have the little effect on Repolarization But They are the most potent drugs ठीक है ज्यादा potency है थोड़ी सी dose देंगे और बहुत effect आएगा और रिपोलराइजेशन पे इनका कम effect है ठीक है एनकेनाइड फ्लीकेनाइड प्रोपाफिनोन यह तीनो ड्रक्स 1A 1B 1C इस आर सोडियम चैनल ब्लॉकर्स या तो रिपोलराइजेशन को बढ़ाएंगी या रिपोलराइजेशन को डिक्रीज करवाएंगी तो उसी स्लाइड को रिपीट किया गया यहां पर कि 1A क्या करती है रिपोलराइजेशन को प्रोप्रोलॉंग किया यानि डिउरेशन ज्यादा लग रहा है 1B ने रिपोलराइजेशन को कम किया यानि हार्ट रेट जल्दी होगा और थर्ड जो आपके पास है उसका रिपोलराइजेशन पर इफेक्ट है लेकिन कम इफेक्ट है बट है यह पोटेंट ड्रॉट्स एनकेनाइट फ्लिकेनाइट प्रोपफिनोन मेंस इनकी जो डोज है पहुत स्मॉल है पार्शियल रिप Cuban अब आप देखुरीशन इसनि भलॉप किया हूा है कंडक्शन स्लो हो गई है यानि बजाए इसके करें ये नीचे वाला पात्व पोगल önce करें ये अराम-अराम से अब repolourization होती है तो यानि कि यहां पर जो आपके पास duration है वो बढ़ गया है repolourization slow हो गई है Quinidine is the drug Quinidine in Conobark से आती है जहां से आपके पास anti-mallarial drug quinine आती है सो same mechanism है दोनों का करती क्या है it blocks the sodium channel sodium channel block करेंगे conduction velocity कम हो जाएगी आटोमेटिसिटी, डिक्रीज हो जाएगी, री-POLARIZATION प्रोलॉज जाती है, हार्ट रेट कम हो जाता है, तो देख aleg, फेस जीरो, री-POLARIZATION, डिक्रीज हो जाती है, जो, फास्ट सोडियम चैनल थे, कम हो गया है, APD, एक्शन पोटेंशल डिउरेशन, increase हो गया है ERP Effective Refractory Period Increase यानि ज्यादा time लगेगा heart को relax होने में उसके बाद uses क्या है अगर arrhythmia आता है चाहे atrial हो चाहे ventricular हो यानि चाहे atria के rhythm अफार की है ventricle डोनों conditions में quinidine use हो सकती है adverse effects क्या है heart block, hypertension, qt, prolongation obviously वो time interval बढ़किया है तो qt prolong हो गया है other adverse effects GIT पर क्या है thrombocytopenia GIT के adverse effects है hepatitis idiosyncratic reactions है यानि adverse effects में आज़के high dose पर synchronism like quinine quinine जैसे effects लेकिया आता है the next drug is prokynamide similar drug है sodium channel blocker है but no vagolytic activity यानि वह एक वेगस नर्फ की जो एक्टिविटी है जो वेगस नर्फ parasympathetic system की तुरू हार्ड रेट कम करता है prokynamide ऐसी कोई activity नहीं रखता prokynamide वेगस नर्फ की ओपर कोई effect नहीं लाता और कुछ adverse effect GIT में देख लें तो nausea वामिटिंग कर रहा है hypersensitivity reactions हो सकते है if there is allergy high doses use करेंगे तो hypotension हो सकती है heart block हो सकता है sodium channel block कर लेंगे तो heart में भी depression आ रही है QT prolong हो सकता है और third drug है Dysopyramide anti-cholinergic effects रखता है तो anti-cholinergic effects बाकी drugs में नहीं आते हैं अच्छा इसकी वाज़े से dry mouth, blood vision, constipation, urinary retention आपके पास यसे टाइल कुली जो है ना urination, urination बढ़ाती है GIT को contract कर वा रही है यह anti-cholinergic है यानि यसे टाइल कुलीन के लेबल को घटाती है तो dry mouth होना, blood vision होना, constipation, urinary retention smooth muscles को inhibit करने की बजह से then we have the drugs class 1B यह वो drugs थी जो आपके पास क्या कर रही थी जो आपके पास repolarization है, उसको तेज कर रही थी so drugs है, lignocaine, phenytoine, maxilatine अब lignocaine anesthetic है, phenytoine anti-epileptic drug है लेकिन उनका sodium channel blocker effect भी है so यह क्या करती है, repolarization को short करती है normal देख ले, normal आपके पास ज्यादा time ले रहा है लेकिन यह red वाली line देख ले, यह फॉरण से deep है यानि आपके पास after the drug deep effect आ रहा है 40 तोर पे जो है, repolarization यह तेज हो जाती है lignocaine that is a local anesthetic करती क्या है raises the threshold for action potential, यानि threshold बढ़ा देती है अगर पहले first कीजिए, minus 35 पे action potential आ रहा था अब आपके पास minus 10 पे action potential आ सकता है, यानि के heart जो अगर contraction करेगा तो action potential ज्यादा हो तब जाके contraction करेगा, normally उसमें contraction नहीं आएगी automaticity decreased है, यानि जो इस तरह फॉरी तोर पे heart contraction कर रहा था because of the drug आपको heart की contraction कम हो गी है साथ में suppresses electrical activity of arrhythmogenic tissues, वो tissues के जिसमें arrhythmia आता है, वहां पे electrical activity suppress हो गई है, दबा दी गई है, इसका नुकसान high first pass है यानि first pass metabolism ज्यादे तो orderly drug use नहीं कर सकते हैं, ज्यादा अच्छा पारेंट्री लिर दी जाए, यूजिस ventricular arrhythmia, specifically तब यूज की जाती है, जब ventricular arrhythmia आ रहा है, adverse effects देख लें, तो obviously in aesthetic है, drowsiness, hypertension, blurred vision, confusion, convulsions, क्योंकि brain में भी जा सकता है, brain में भी sodium channels हैं, तो central nervous system की effects भी आते हैं, third drug is phenytoin, जो असल में तो anti-epileptic drug है, but it is also used in ventricular arrhythmia, because of the sodium channel blocking activity, maxillatine देख लें, it can be given orally neurological adverse effects, इसके भी आते हैं, जिसे tremors होना, blurred vision होना, nausea हो जाना, and it is used as alternative to lignocaine, and aesthetic use करने की बजाए, maxillatine is more better drug, in case of ventricular arrhythmia, then we have the third class, that is class 1C, जिसमें propafenone है, flicanide है, n-canide है, हैं क्या sodium channel blockers, यह भी sodium channel को ही block कर रहे हैं, और यह क्या करते हैं, repolarization पे minimum effect है, यानि जो आपके पास specially drugs थी, या तो repolarization को increase कर रही थी, या repolarization को decrease कर रही थी, इनका repolarization पे minimum effect आता है, इसकी एक और वाज़ा भी है, इंतहाई potent drugs हैं, तो अगर जरा से अभी आपने dose बढ़ा दीना, तो यह directly heart को block करता है, जिसकी वाज़े से cardiac arrest हो सकता है, sudden death हो सकती है, तो यह drugs जो है minimum use होती है, ज्यादत तरही इस्तेमाल नहीं होती है, अगर तो severe arrhythmia, severe जैसे के fibrillations तक बात जाती है, फिर आप जो है propafenone consider करते हैं, tabulated form देख लें, A की table में 1, B और C, A, B, C डाल दी गई है, A क्या equinidine, prokinamide, diazepineamide, यह दोनों में use होती है, अट्रियल भी और ventricular भी, class 1, B, only ventricular arrhythmia, और class 1, C, जो है, वो भी ventricular arrhythmia में इस्तेमाल होती है, या AV nodal re-entry, नहीं कहीं पर अगर आपके पास obstruction IV है ना, तो जो re-entry phenomenon है, वहाँ पर भी ventricular level पर use होती है, सो, atria ventricular class 1, A है, जबके 1, B और 1, C, दोनो ventricular arrhythmia के लिए इस्तेमाल होती है, अब आते हैं, class 2 drugs पे, जो के beta blockers है, अल्रेटी पढ़े हुए beta blockers, जैसे कि आपके पास propranolol है, sotalol है, etinolol है, यह क्यां beta blockers है, specifically, I am talking about beta 1 blockers, beta 1, adrenergic receptors है, that is present on the heart, कीक है, और beta 1 करता क्या है, stimulatory है, heart rate बढ़ाता है, तो heart rate कम करने के लिए beta 1 को block करना पड़ता है, so these are beta 1 blockers, कीक है, treatment for supraventricular arrhythmia, now the word is supra, supra means above, ventricle से above अगर arrhythmia आ रहे, जैसे atrial level पे अगर arrhythmia आ रहे, है, then you have the drug beta blockers, especially, जो लोग exercise करते हैं, heart बढ़ जाता है, heart rate, hyperthyroidism है, heart rate बढ़ता है, इसके लिए drug है, ismolol, IV drug है, short acting है, और use होती है, to treat arrhythmia during surgery, following, अगर किसी को myocard infarction है, या कोई emergency, आपने heart rate कम करना है, तो उस दोरान आप ismolol, इस्तमाल करते हैं, क्योंकि surgery के दौरान तो anesthesia होता है, बंदा जो है और ली तो tablet ले नहीं सकता, तो इस वज़े से IV देनी पड़ती है, then we have the class three drugs, जो हमने बात की potassium channel blockers, potassium क्या potassium involved हो रही है, एक तो partial repolarization और फिर phase three जो था, अब वहां पे potassium involved हो रही है, और विस्ती बात है, potassium channel को block कर रहे हो, तो वो क्या करिए, partial repolarization या complete repolarization के level पर काम करिए, phase three जो है, क्या होगा, potassium channel को आपने कर दिया block, तो potassium बाहर जाएगी नहीं, जब बाहर में जारी, तो cell में जो आपके पास duration था, वो increase हो गया, action potential duration बढ़ गया है, heart rate slow हो गया है, अब अराम अराम से relax हो रहा है, और ज्यादा time लेगा, तो यानि heart rate कम हो जाएगा, refractory period बढ़ गया है, refractory period यह जब heart relax कर रहा है, तो बढ़ने का मतलब क्या है, पहले कम time में relaxation अरी, अब ज्यादा time required है, heart को contraction और relaxation करने में, ज्यादा time का मतलब क्या है, slow slow चलना, फर्स किजिए आप एक जगह से दूसरी जगह कम time में पहुंच रहे हो, मतलब ज्यादा तेज़ चल रहे थे, एक जगह से दूसरी जगह ज्यादा time में पहुंच रहे हो, मतलब slow चल रहे हो, same case with the heart, drugs है, amiodrone, amiodrone क्या है basically, iodine containing drug है, amiodrone, और mechanism देख ले, prolongs, APD, action potential duration, prolong हो जाता है, क्योंकि potassium channel block है, तो potassium बाहर जा नहीं रही, तो अराम-अराम से relaxation आ रही है, blocks inactivated sodium channel, sodium कोई block कर दिया है, इसने ही multiple mechanism है, beta blocking activity भी रखता है, amiodrone, beta blocker भी है, साथ में calcium channel blocker भी है, conduction भी कम कर देगा, और ectopic automaticity, now that is an important thing, ectopic क्या होता है, लेकिन, automaticity के हमने तो बात कर ली, SA node, automaticity रखता है, AV node, automaticity रखता है, what is ectopic, अगर SA node के बजाए कहीं, और से automaticity generate हो, that would be abnormal, automaticity सिरफ SA node या AV node से आए, और कहीं से भी ना आए, अगर कहीं और से generate होई, that would be called ectopic, so इसको कहते हैं, ectopic foci, यह specific cells हैं, और यह abnormal है, so वो भी कम हो जाता है, because of the use of amiodrone, क्यूंकि देखें, calcium channel भी block हो रहें, sodium channels भी block हो रहें, तो ectopic, जो foci है, वो भी बंद हो जाता है, amiodrone की pharmacokinetics देखें, तो variable absorption है, 35 to 65 है, onset इसका बड़ा slow है, और जब onset आभी जाते हैं, तो duration भी काफी हफ्तों से लेके, महीनों तक काम करता है, लेकिन एक मसला है, many drug interactions, यह जो आपके पास cytokrome enzymes होते हैं न, liver में, cytokrome enzymes, cytokrome P450, उसके साथ interaction करता है, तो जाहर सी बात है, cytokrome से तो बहुत सारी drugs metabolize हो रही है, तो बहुत सारी drugs के साथ इसका interaction आता है, यहां पर problem हो जाती है, amiodrone की use के हवाले से, next, it can be used for supraventricular tachycardia and ventricular tachycardia, यानि atrial level पे generate हो, तब भी amiodrone use होती है, ventricular level पे generate हो, तब भी amiodrone इस्तमाल हो सकती है, adverse effects क्या है, heart block, यानि obviously high dose पे use करेंगे, तो problem तो आएगी, heart block, cutie prolongation है, bradycardia हो सकता है, cardiac failure, hypotension हो सकती है, यानि के वह ही है, जो heart की bradycardia की वज़े से हो रहे है, drug या ज्यादा use होगी तो problem है, अच्छा, iodine based drug है, iodine based drug मेंचे से pulmonary, यानि lungs के level पे भी problems आ सकती है, pulmonary fibrosis बगारा, skin की discoloration हो सकती है, GIT disturbances या hepatotoxicity liver level पे, और साथ-साथ, आपको पते है, T4 और T3 ये भी iodine based होते हैं, तो because of the drug, T4 to T3 conversion भी disturb हो सकती है, तो hypothyroidism या hyperthyroidism भी इसका adverse effect आता है, then there are some other classes, जैसे brittalium है, brittalium के adrenergic neuron blocker है, neurons को block कर दे, used in ventricular arrhythmia, the word is adrenergic, यानि sympathetic nervous system की जो neurons है, आइधर epinephrine और norepinephrine driven, ये वाली जो आपके पस neurons है, then we have the sotolol that is a beta blocker, फिर duffetilide, ये potassium channel blocker है, selective potassium channel blocker, और atrial fibrillation में इस्तेमाल होती है, duffetilide, then i-butylide के है, ये भी potassium channel blocker है, और IV infusions में आती है, specifically atrial fibrillation, जहां heart rhythm 500 तर जाता है, या atrial flutter, जहां 350 heart rate आता है, at that time फिर आप i-butylide या फिर duffetilide इस्तेमाल करते हैं, दोनो potassium channel blockers है, last that is calcium channel blocker, calcium channel blocker already हम यूज़ कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं, sorry, पिछले lectures में, करती क्या है calcium, calcium का का क्या है, contractility लाना, muscles की contraction के लिए calcium चाहिए, अब calcium ही अगर आप block कर दोगे, तो contractility decrease हो जाएगी, automaticity कम हो जाएगी, और AV conduction भी decrease हो जाएगी, drugs कौन सी है, verapamil है, diltiazem है, इसके लावा बहुत सारी drugs है, nefidipine, nymodipine, nicaridipine, तो dipine family सारी, so the drug is called verapamil, verapamil क्या करती है, terminate करती है, paroxysmal supraventricular tachycardia, so supraventricular atrial level पे अगर है, इसके इलावा, ventricular भी atrial flutter, या fibrillations, उनको भी control करती है, digoxin के साथ, जो हैं इसका interaction है, digoxin के साथ, verapamil साथ में नहीं देते, digoxin के chapter में भी यह बार discuss होई थी, क्या करती है, digoxin को अपने level से displace करवा देती है, और digoxin के serum level change हो जाते है, so that's why यह risk factor पर digoxin को डालती है, secondly, digoxin की renal clearance कम कर देती है, तो जब renal clearance कम हो जाएगी, तो serum level भढ जाएंगे, जो नुकसांदे सावित हो सकता है, so digoxin के साथ, वेराब अमेल एक साथ नहीं देते है, then we have the drug called adenosine, very useful drug, life-saving drug, that is adenosine, करती क्या है, purine nucleotide है, adenosine आपने पढ़ा होगा, ATP, adenosine, triphosphate, DNA में है, adenine, guanine, adenine की तरह की drug है, adenosine nucleotide है, very short acting and rapid acting, फौरी तोर पे काम करती है, mechanism इसका सुने आप, सबसे पहले potassium channel blocker है, acetylcholine के sensitive potassium channel, अच्चा, इसके साथ-साथ, membrane की hyperpolarization, या मैंने word use के blocker, sorry, ये blocker नहीं है, sensitizer है, यह नि sensitivity लाता है, उसका stimulant है, अब hyperpolarization लाता है, एक और चीज़, adenosine की अपने receptor भी है, called adenosine receptor, प्रिदों है, A1 और A2, A1 inhibitory है, A2 stimulatory है, यह क्या करता है, A1 level पर काम करते हैं, यानि inhibition ले के आता है, देखे, A1 type of adenosine receptors है, SA node पर, SA node जहां से automaticity आती है, तो उस level पर inhibition ले के आता है, then, IV suppresses automaticity, AV conduction is suppressed, coronary vessels dilate करते हैं, यह blood flow भी बहतर बनाता है, और very important MCQ, drug of choice है, in case of, paroxysmal supraventricular tachycardia, अभी अपने पीछे पड़ा के विरापा मिल भी इस्तेमाल होती है, लेकिन drug of choice is, adenosine, adverse effects देख लें, nausea, dysnia, flushing, headache बगारा, जैसी problems हो सकती है, और drugs है, अच्छा ब्रेटिक यह बढ़ी अच्छी ड्रग है, अच्छा, digitalis जहां से डाइजॉक्सिन आती है, atrial fibrillation से बढ़ी अच्छी है, atrial flutter में डाइजॉक्सिन उस्फुल ड्रग है, magnesium sulfate, तब जगर डाइजॉक्सिन की वज़ह से एरिद्मिया होता है, यू किन यूज मेगनिशियुम सलफीट, डेन टेबलिटिट फ़र्म है, कि आपके पास ये ड्रग्स जो है, अगर ड्रग एवी नोड पे काम कर रही है, तो वेरापामिल, डिल्टायाजम, दोनों कैशिम चैनल ब्लॉकर है, एडिनोसीन, ये आपके पास मुफ्तरिफ मेकनिशम है, ये लाइफ से भी ड्रग है, डाइजॉक्सिन, बीटा ब्लॉकर्स, ये सारी एवी नोड लेवल पे काम करती है, वेंट्रिकल्स में देख लेए, लिगनोकेन, मैक्जिलेटाइन, फैरिटाइन, सोडियम चैनल ब्लॉकर्स है, वेंट्रिकुलर एरिद्रिमिया में यूज़ हो रहे है, जबकि एवी नोड वाले सुप्रा वेंट्रिकुलर और टैकिकार्डिया में यूज़ होते थे, अच्छा, एट्रिया, वेंट्रिकल और एक्सेसरी पात्रिये जो दोनो लेवल पर काम करें, एट्रिया में भी वेंट्रिकल में भी, तो जो क्लास वन वाली ड्रक्स ही, याद होगा, क्विनडीन, डैजोपाइरमाइट, इसके इलगा, एमियोड्रोन, फ्लिकेनाइड, फ्लोकेनाइड, प्रोपाफिनोन, ये यूसफुल हैं दोनो, सुप्रावेंट्रिकुलर भी और टैकिकार्डिया में भी, यहां तक तो मैडिसन्स हो गई, अब कुछ नर्सिंग कंसेडरेशन से कहीं, नर्स आपकी क्या ड्यूटीज बनती है, सो सबसे पहले तो कॉंट्रा इंडिकेशन्स चेक कर ले, सोडियम चनल ब्लॉक कर रहा है, सोडियम चनल ब्रेन में भी है, तो देख ले कही साइकोलोजिकल इस्यूस तो नहीं है, इसकी इलावा हार्ट रेट चेक कर लें पहले से, रिनल डिस्फंक्शन देख लें, हार्ट ब्लॉक्स देख लें, हाइपर सेंसिटिविटी चेक कर ली जाए, क्योंकि इन मेडिसिंस में आप ज्यादर रिस्क अफोर्ड नहीं कर पाते, देन, फिजिकल एसेस्मेंट की जाती है, बिफोर बिगिनिंग दे ड्रग, उसके बाद कार्डियक स्टेटस मालूम कर लें, ब्लॉड प्रेशर, हार्ट रेट, रिदम जेक लें, हार्ट साउंड देख लें, सबसे पहले तो डाइगनोज किया जाता है ना पेशिंट को, कि एरिदमिया हैं तो कौन से वाला है, देन, कम्प्रीट ब्लड काउंट कर ले, सीबीसी रिपोर्ट देख ली, रिनल और रिवर्ट टेस्ट कर वा लिए, टॉक्सिक एफेक्ट चेक करने के लिए, क्योंकि अगर किसी डॉक्ट की टॉक्सिसिटी हो जाती है ना, तो हाट के उपर एफेक्ट आ रहा है, और हाट के उपर आप ज्यादे अड़ट से फेक्ट रफोर्ट नहीं कर पाते हैं, देन अगर टॉक्सिसिटी के लेवल है टाइट्रेट कर लिए डोस को यानि डोस को कम से यादा किया जा सकता है कार्डियक रिदम कंटिनियूसली मॉनिटर करें कई पोटेंशली सीरियस एडवर्स इफेक्ट ना हो जाए इसके लिएवा एमर्जेंसी ड्रग में भी मेंटिनेंस रखी जाती है और फॉरी तोर पर आपने टॉक्सिटी को जो है मेंटेन करना होगा पेशिंट को एजूकेट किया जाए विद द ड्रग थेरेपी कि उसने ड्रग थेरेपी कैसे लेनी होती है अकॉर्डिंग टू इस ड्रग नेम वह खेरा पेशिंट को पूरा ड्रग रिजीम समझाया जाए आप देट वाल अलवाओ देट एंटि एरिद्मिक ड्रग्स तो काडियो औस्कुलर में हमारे पास चारों चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं लास्ट हम बात करेंगे फिर त्रॉंबोलिटिक थेरेपी पे तो यह वाला चैप्टर भी हमारे पास कंप्लीट हो जाएगा यह आ आप यह वाल आप दो पूल को साथ हो जई